हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। धरा क्लासेस में आपका स्वागत है। आज मैं आपको ba 4th semester का fiction unit 3rd का short answer type question बताने वाला हूं मित्रों, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो ba 4th semester English Indian literature in translation का यूनिट 3rd में आज आपको the home and the world का short answer type question बताने वाला हूं मित्रों। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य कर दें तथा अपने फ्रेंड्स के बीच में इस video को अवश्य शेयर करें, क्योंकि आने वाले इंस्टी एग्जाम में ये video बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं प्रत्येक वर्ड की मीनिंग बताते हुए, सेंटेंसों का ग्रामेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू समझाते हुए हम आगे बढ़ेंगे, जिससे आपको सारी चीज़ें समझ में चली आती, आती चली जाएंगी। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं। ये फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है in the two vision, vision, vision का मतलब होता है मित्रों दृष्टि, यानी in the two vision of कॉन्सी-, consciousness, consciousness का मतलब होता है चेतना। तो in the two vision of consciousness offered by Tagore in the present novel, यानी कि वर्तमान मौजूदी, मौजूदगी नावल में, उपन्यास में टैगोर के द्वारा दो दृष्टि चेतनाएं बताई गई हैं, दो चीज़ों के बिंदुओं के बारे में विशेष रूप से बताया गया है। Where do his sympathise lies, sympathy का मतलब होता है उनकी सहानुभूति, उनकी सहानुभूति कहाँ पर दिखाई पड़ती है। तो ये चीज़ें हमको क्वेश्चंस के रूप में समझना है। इसके पश्चात इसका आंसर आपको लिखना है मित्रों। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं इसका आंसर को। फॉर टैगोर, यानी टैगोर के लिए his development of both modes of being in the world, यानी कि विश्व विकास के साथ साथ जो विश्व का विकसित होने का एक दृष्टिकोण बना हुआ है, उसके साथ साथ में आर रियलिटीज और जो उसकी वास्तविकता दिखाई पड़ती है, that he believed began to appear with the Indian fight for independence in the early twenty century, यानी कि बीसवीं सदी के, बीसवीं शताब्दी के भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के समय में, यानी इंडिपेंडेंस डे के समय में जो विश्वास लोगों का बना हुआ था वो प्रकट होता दिखाई पड़ रहा था भारत में। टैगोर जिसको कहते हैं, ट्वेंटी सेंचुरी की बात है ये। फॉर टैगोर, टैगोर्स के लिए ही रिकॉग्नाइज्ड, उन्होंने पहचाना इस बात को, that there were individual involve in the independence movement. Individual का मतलब होता है मित्रों अकेले रूप में, एक अकेले के रूप में किसी चीज़ को संपन्न करना, आगे बढ़ाना। तो ही रिकॉग्नाइज, उन्होंने पहचाना that were individual involve, involve, individual involve, in individual involve का मतलब होता है एकाकीपन को लेकर के किसी कार्य को आगे बढ़ाते हुए, इन द इंडिपेंडेंस मूवमेंट, यानी स्वतंत्रता के आंदोलन को उन्होंने आगे बढ़ाया। दैट इम्ब्रास्ड, और उसके साथ साथ उन्होंने उससे प्रभावित होकर के that embrace the universality of it, यानी पूरे विश्व को उससे प्रभावित किया उन्होंने इस आंदोलन से मित्रों। And the sacrifices required to preserve it, और जो बलिदान देना पड़ा इनके उनको, इनका required to preserve it. Preserve का मतलब होता है किसी चीज़ को संकलित करना। तो बलिदान एक एक का जो बलिदान हुआ देश के लिए, वो उनके लिए एक बहुत ही देश के लिए, आंदोलन के लिए एक विशेष कार्य साबित हुआ, विशेष जो है उसका एक विधिवत जो है उसके बारे में एक बलिदान का स्वरूप कायम हुआ मित्रों। हम्म, हम्म। तो इसको ये ध्यान देने की जरूरत है मित्रों, इसमें बताया गया है the sacrificer required to preserve it, preserve it. Preserve का मतलब होता है इस चीज़ को याद रखना, जो उनके बलिदान है उसको हमेशा के लिए हमको याद रखने की आवश्यकता है, उसको हमें भूलना नहीं चाहिए। एट द सेम टाइम, और उसी समय, एट द सेम टाइम उसी वक्त में ही अंडरस्टूड, उन्होंने इस बात को समझा, दैट दियर वियर those, वे लोग जो थे, who involve in the movement, जो उस आंदोलन में जुड़े हुए थे, उस आंदोलन के लिए जो सक्रिय थे। इन्वॉल्वमेंट का मतलब होता है जुड़े हो जाना, जुड़ना, उससे लग-, लगातार उससे अपने आप को उसके सानिध्य में बनाए रखना। इन द मूवमेंट, उस आंदोलन में जो बना जुड़े हुए थे, वाज मोटिवेटेड, वो मोटिवेटेड किए जाते थे, उनको जो है एक तरह से निर्देशित किया जाता था मित्रों, through the embrace of the contingent understanding. Contingent का मतलब होता है, कॉन्टिजेंट अंडरस्टैंडिंग का मतलब होता है आकस्मिक जो उसमें कार्य हो रहे थे उस कार्य से उनको बराबर अवगत कराया जा रहा था, जो भी आंदोलन में उस वक्त लोग शामिल थे मित्रों। एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ पावर, और उनको पूरी तरह से उस निर्माण के लिए शक्ति प्रदान की जा रही थी मित्रों। Its acquisitions and ability to exercise it was more of a motivational force. It acquisition, acquisitions का मतलब होता है मित्रों किसी चीज़ को अधिग्रहण कर लेना। तो यहाँ पर बताया जा रहा है इट एक्विजिशन, जो भी अधिग्रहण किए जाते थे उस समय चीज़ें, एंड एबिलिटीज़, और जो योग्यताएं उनकी होती थी, to exercise it was more of a motivational force, वो, वो एक जो है मोटिवेशनल ताकत के रूप में, एक किसी एक मार्गदर्शन की ताकत के रूप में सामने आते थे मित्रों। दैन एनीथिंग एल्स, अन्य किसी की अपेक्षा जो है वो एक मार्गदर्शक के रूप में, एक शक्तिशाली मार्गदर्शक के रूप में जो है उनको, उनकी योग्यताएं, उनके कार्य समाज में, इंडिया में दिखाई पड़ रहे थे। Here Tagore is able to draw out of the difference, यहाँ पर टैगोर ने अपने आप को एक अलग प्रकार से प्रदर्शित किया था मित्रों। एंड his own पंचान, यानी कि अपने लगन के द्वारा। पेंचांट का मतलब होता है लगन, यानी अपनी लगन और सानिध्य के द्वारा जो है टैगोर ने अपने आप को इस देश की स्वतंत्रता में अलग ढंग से लगा दिया था मित्रों। His development of Sandip is one in which one sees the calculating self interest masked in the facade of universality. यहाँ पर देखेंगे मित्रों, his development of Sandeep, यानी कि जो इसमें पात्र आया हुआ है, पात्र का नाम संदीप बताया गया है मित्रों इस फिक्शन नॉवेल में। तो इसमें आप देखेंगे his development यानी कि उसका जो विकास है, संदीप का जो विकास है, is one, वो एक अलग, एक अलग तरीके का है। इन विच वन सीज, जो भी इनको देखता है, द कैलकुलेटिंग सेल्फ इंटरेस्ट, वो अपने आप को एक सेल्फ इंटरेस्ट के रूप में समक्ष रखता है, एक रुचि के रूप में आगे रखता है, उसकी गणना करता है मित्रों। मास्ड इन the facade, जो कि उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है मित्रों। ऑफ यूनिवर्सलिटीज, इस विश्व के लिए एक सबक के रूप में, एक जो है पर्याय के रूप में वो बनता है। When he escapes, यानी कि जब वो एस्केप का मतलब छिप जाना, जब वो अपने आप को निकल जाता है, वहाँ से अलग हो जाता है मित्रों। टैगोर मेक्स इट क्लियर, तो टैगोर इसको स्पष्ट करना चाहते हैं, that he is doing so for his own self interest, कि जो भी वो करते हैं, कर रहा है, वो अपने सेल्फ इंटरेस्ट के यानी कि स्वयं की रुचि के अनुसार उस कार्य को करता है, एंड नो अदर रीजन, और उसके साथ में और कोई दूसरा कारण नहीं है। एट द सेम टाइम, उसी वक्त Nikhil sacrifices himself for the peace, उसी वक्त निखिल जो है इस, इस पात्र में जो है निखिल का जो नाम आ रहा है मित्रों, निखिल के बारे में, एट द सेम टाइम उसी वक्त Nikhil sacrifices himself for people, Nikhil स्वयं को जो है बलिदान के रूप में समर्पित करता है। ही डज not know, वो नहीं जानता है। This demonstrate, this demonstrate, demonstrate का मतलब होता है मित्रों दर्शाना, तो this demonstrate how a universal understanding, कि विश्व इसको किस प्रकार से समझेगा, वो इस चीज़ को नहीं समझ पाता है अपने बलिदान को मित्रों। आप what it means to love, कि उसके प्रेम का मतलब क्या होता है, क्या होगा, क्या होना है। यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि जो देश के लिए अपने आप को बलिदान के रूप में प्रस्तुत कर देते हैं, बलिदान बना देते हैं, अपने स-, अपने आप को न्यौछावर कर देते हैं मित्रों, उनको इस बात का मतलब नहीं समझ आती है कि उनको देश किस रूप में समझेगा, उससे उसको कोई मतलब नहीं होता है, केवल वो देश से ही मतलब रखते हैं मित्रों। देश के नागरिक उसके बारे में क्या सोचेंगे इसका कोई अभिप्राय उनके जीवन में नहीं होता है। And care for others in the sense, और किसी मायने में दूसरे के बारे में चिंतन करने की उनको आवश्यकता नहीं होती है। That is not contingent, जो कि उनके लिए एक तरह का एक आस्मिक, आस, आकस्मिक रूप होता है, वो इज मोर डिफ़िकल्ट और कठिनाई से भरा हुआ समय होता है, but more rewarding from a moral, परंतु वो नैतिकता से भरे हुए पुरस्कार को प्रदान करने वाला होता है मित्रों। And ethical point of view, and ethical point of view, ethical का मतलब होता है मित्रों नैतिक, यानी नैतिक बिंदु की ओर, नैतिक, नैतिकता की ओर इशारा करता हुआ वो लक्ष्य उनका दिखाई पड़ता है मित्रों। Here Tagore makes it clear, यहाँ पर टैगोर इसको स्पष्ट करते हैं दैट यूनिवर्सलिटी की जो यूनिवर्सलिटी है, जो विश्व व्यापकता है, उसके विषय में वो यहाँ पर बताते हैं मित्रों। And understanding the implication of it, और इसके बारे में वो जो है उसकी पूर्ति करने का प्रयास करते हैं, इसको पूरा करने का वो भरसक प्रयास करते हैं, देश के हित में कार्य को करते हुए आगे बढ़ते हुए, is more beneficial than a position of temporality, अर्थात जो एक बहुत ही लाभकारी होता है भविष्यगत रूप में, एक स्थिति के रूप में मित्रों। जब हम अपने देश के प्रति अपने किसी व्यक्तिगत स्वार्थ से हट करके कोई कार्य करते हैं तो हमें अपना निजी स्वार्थ दिखाई नहीं पड़ता है, पूरे देश से जुड़ा हुआ हमारा लक्ष्य होता है, उसके विचार इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई पड़ते हैं मित्रों। एंड कॉन्टीजेंसी, और जो उनके आकस्मिकता है उसके अंदर जो कार्य करने की एक तरह से लो लय लगी हुई है, उसको पूरा करने का पूरा प्रयास करते हैं। Tagore's affections for Nikhil's demonstrate this as well as his own sense of loyalty, यानी पूरे भाव विचार के साथ जो है निष्ठा के साथ टैगोर का जो डिमॉन्स्ट्रेट है, जो टैगोर का कार्य है वो दर्शाता है, साथ साथ में एक अच्छे भाव से को लिए हुए, निष्ठा को लिए हुए देश के प्रति और देश के बलिदानियों के प्रति टैगोर के भाव यहाँ पर दिखाई पड़ते हैं। And preference for which moral approach he prefers, और जैसा वो बताते हैं कि उनका एक नैतिकता से भरा हुआ अप्रोच लोगों से के बीच में पाया जाता है मित्रों, जिससे वो देश के प्रति ना कि पूरे समाज के प्रति और लोगों के प्रति अपनी निष्ठा को, अपने कर्तव्य को दिखा रहे हैं टैगोर जी। तो ये, ये आपके क्वेश्चंस का जो आंसर है, आपको इस तरह से समझ करके पूरी तरह से मित्रों लिखना है। अब हम दूसरा सेकंड क्वेश्चन आपका है, write a brief note on Chandranath Babu, यानी चंद्रनाथ बाबू के विषय में एक आपको लघु नोट लिखना है, उसकी उनके विषय में कुछ बताना है आपको चंद्रनाथ बाबू के विषय में मित्रों। तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, देखेंगे आप कि Chandranath is Nikhil's school master, यानी निखिल के विद्यालय के अध्यापक हैं कौन? चंद्रनाथ, यानी चंद्रनाथ जी निखिल के विद्यालय के अध्यापक हैं, ये हमको समझना है। बोथ चंद्रनाथ, दोनों ही चंद्रनाथ एंड निखिल, यानी चंद्रनाथ और निखिल दोनों ही believe in giving people individual freedom over dogmatic doctrines, यानी कि दोनों ही, यानी कि चंद चंद्रनाथ और निखिल जो उनके टीचर हैं, अध्यापक हैं, और निखिल दोनों ही विश्वास करते हैं लोगों को इंडिविजुअल, इंडिविजुअल का मतलब होता है कि स्वयं की जो है स्वतंत्रता के बारे में, ओवर डॉगमेटिक यानी कि इसका मतलब हुआ मित्रों कि पूरी तरह से कट्टरता को लिए हुए, यानी कट्टर ढंग से जो है उस स्वतंत्रता को प्राप्त कराने के विषय में लोगों को जागृत करना, यह उद्देश्य निखिल का और चंद्रनाथ का दोनों का दिखाई पड़ता है, दोनों का विश्वास पूरी तरह से दिखाई पड़ता है मित्रों। सच एज स्वदेशी, जैसा कि स्वदेशी के रूप में वो प्रकट होता है। ही रेगुलरली गिव्स निखिल्स एडवाइस, वो जो है नियमित रूप से प्रदान करते हैं, देते हैं निखिल को विचार अपने, यानी कि अपनी सलाह से नवाजते रहते हैं किसको, निखिल को नित्य प्रतिदिन मित्रों, डेली यहाँ पर रेगुलरली लिखा हुआ है, यानी कि प्रत्येक दिन। लाइक निखिल्स, निखिल्स की तरह ही his principled way of thinking alienates him from those he is trying to help, यानी कि निखिल की तरह, लाइक निखिल का मतलब निखिल की तरह, his principled, his principled का मतलब होता है मतलब, मतलब सिद्धांतवादी, यानी जो उनके सिद्धांत हैं, वे ऑफ थिंकिंग, जो उनके सोचने का तरीका है मित्रों, एलाइनेट्स, वो पूरी तरह से दूर कर देती है। क्या दूर कर देती है? एलाइनेट्स का मतलब होता है दूर कर देना, हिम माने उन्हें, from those who is trying to help, जो भी उनकी मदद करना चाहते हैं उनको उनसे क्या कर देती है, दूर कर देती है। यानी उनका जो सिद्धांत है, जो उनका तरीका है, सिद्धांतवादी कट्टरपन होने के नाते वो सारी चीज़ें यहाँ पर स्पष्ट दिखाई पड़ती हैं कि he is trying to help, कि वो उस उद्देश्य से इस कट्टरपन को लेकर के अपने देश के हित में वो हर एक के लिए मदद करने के लिए तैयार हो जाते हैं। उनका सिद्धांत इस प्रकार से है मित्रों, इनका चंद्रनाथ बाबू का, जो कि निखिल के जो है अध्यापक के रूप में है। For instance while he provides Panchu with a loan, यहाँ पर देखें, दे, देखेंगे मित्रों, for he is trying to help from instance, instance का मतलब है होता है एक उदाहरण के रूप में अपने आप को प्रस्तुत करना। तो व्हाइल ही प्रोवाइड्स पंचू, जब वो पंचू को प्रोवाइड करते हैं, उपलब्ध कराते हैं, विथ ए लोन, लोन ऋण को उपलब्ध कराते हैं, एंड ए होम, और एक घर को उपलब्ध कराते हैं। पंचू, जो पंचू होता है, देखेंगे मित्रों, Panchu ultimately loses respect for Chandranath, यानी पंचू जो है अंत में लॉसेस मीन्स खो देता है, क्या खो देता है, रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट का मतलब सम्मान को खो देता है फॉर चंद्रनाथ, यानी चंद्रनाथ के लिए, चंद्रनाथ के प्रति जो सम्मान उसे करना चाहिए था उस सम्मान को क्या कर देता है, अंत में खो देता है मित्रों। यह चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है, आपको समझ में बात आनी चाहिए कि जैसे यदि मैं किसी का हित कर दूं, किसी के, किसी के लिए हम कोई कार्य कर दूं, उसके पश्चात उस कार्य के संपन्न हो जाने के पश्चात वो आदमी हमारे कार्य के बदले में हमें भी भूल जाए, यानी हमारे कार्य को तवज्जो न दे। तो इस बात को यहाँ पर बताया जा रहा है। Because Chandranath does not ultimately help him reach a better place in life. यहाँ पर देखेंगे मित्रों, क्योंकि चंद्रनाथ जो है अंत में हेल्प हिम उसकी मदद करते हैं, नहीं मदद करते हैं, अंत में लास्ट में उसकी मदद नहीं करते हैं। Reach a better place in life, एक जीवन के अच्छे स्थिति में होते हुए भी चंद्रनाथ उसकी मदद नहीं करते हैं, क्योंकि वो उसके सम्मान को प्राप्त करना चाहता है, उस सम्मान को उसे प्राप्त नहीं हो पाता है, इसलिए वो उसका मदद नहीं करते हैं। ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है मित्रों। अब क्वेश्चन जो आपका थर्ड है देखेंगे, इसमें थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है justify the significance of the title of the novel, यानी उपन्यास का जो शीर्षक है उसको आप जस्टिफाई कीजिए, स्पष्ट कीजिए, the home and the world. इस टाइटल को आप जस्टिफाई करें, क्लियर करें कि क्यों इस, ऐसी टाइटल, ऐसा शीर्षक दिया गया। तो इस क्वेश्चन में आप देखेंगे मित्रों, the title, the शीर्षक the home and the world, यानी the home and the world जो शीर्षक है is an appropriate title for this novel, वो इस उपन्यास के लिए एक उचित शीर्षक है। अप्रोप्रिएट का मतलब होता है मित्रों उचित रूप से, यानी कि उचित शीर्षक दिया गया है जो home, the home and the world title दी गई है इस नॉवेल के लिए एक उचित शीर्षक के रूप में है। Because क्योंकि it represent the multiple internal conflicts of Bimla, क्योंकि इसमें जो है एक आंतरिक पीड़ा को दर्शाया गया है बिमला की, जो एक टकराव के रूप में देखा जाता है मित्रों। बिमला इसमें एक नायिका के रूप में कार्य की है। Who is repeatedly, जो कि बार बार दोहराया जा रहा है, torn between the familiarity of home, एक पारिवारिक घर के एक परिवार के रूप में, एक सदस्य के रूप में, जिसके विषय में बार बार बातें दोहराई जा रही हैं, and the larger issues of the world beyond it, और एक विश्व के लिए एक आगे चल करके एक बहुत बड़ा इशू बन गया है, संसार के लिए एक उदाहरण बन गया है मित्रों। इसलिए टाइटल बहुत ही इंपॉर्टेंट हुई है इस नॉवेल के लिए मित्रों। थ्रू आउट this novel, इस उपन्यास के आगे बढ़ते हुए का, का, का मतलब उसे उपन्यास में जब हम आगे बढ़ते हैं तो देखेंगे Bimla is forced to choose between various homes, यानी बिमला विभिन्न प्रकार के घर के चुनाव करने में के लिए विवश हो जाती है, एंड वर्ल्ड्स और विश्व के चुनाव के लिए विवश हो जाती है। On a literal level leaves her actual home, और जो एक वास्तविक घर की तलाश उसे होती है वो उसे छोड़ देती है। बिहाइंड the पुरा पुरध द वर्ल्ड, यानी कि पूरे विश्व को उसे त्यागने की विचारधारा उसके अंदर बनती है। बियॉन्ड it, इसके फलस्वरूप, इसके फलस्वरूप देखेंगे मित्रों, अर्ली ऑन हर हस्बैंड, यानी कि बिमला की जो स्थिति है, जो इस नॉवेल में जो बताया गया है, वो घर के साथ साथ मतलब संसार के साथ साथ विश्व के साथ साथ सब कुछ छोड़ देना चाहती है मित्रों। अर्ली ऑन हर हस्बैंड, जो अपने पति के रूप में जो उसको मिला हुआ है, Nikhil takes her reluctantly beyond the familiarity of home, वो उसे ले जाता है एक जो है अनिष्ठापूर्व ढंग से जो अपने परिवार में रखने का उस जो उसका लक्ष्य है वो अपने परिवार में अनिच्छा व्यक्त करता है। Reluctantly beyond the familiarity of home, एक पारिवारिक रूप से बिमला को अपने घर में रखने के लिए वो राजी नहीं होता है। And in this new world, और एक नए संसार के लिए जो है, this is Bimla's first true test of the world, संसार उसके लिए एक नया टेस्ट बना हुआ है, एक खोज बनी हुई है संसार के बारे में। वो अपने आप को ठहरा नहीं पा रही है कि मैं किस ओर जाऊं, क्या करूं। ये स्थिति बिमला की यहाँ पर बताई जा रही है। ऑन अनदर लेवल, दूसरे स्टेज पर देखेंगे, Bimla's feels, Bimla's find herself pulled, Bimla अपने आप को एक खिंचाव के रूप में महसूस करती है। बिटवीन फिगरेटिव होम, एक घर के दृश्य के रूप में, घर की गृहिणी के रूप में वो अपने आप को खिंचाव सा महसूस करती है मित्रों। एंड वर्ल्ड, और विश्व के रूप में। इन ए सेंस, इस भावना के अनुसार Nikhil and his practical approach, Nikhil और उसका जो व्यक्तित्व है, to things represents the familiarity of home, एक पारिवारिक, एक ऐसा घर जो परिवार से जुड़ा हुआ हो, इस चीज़ को व्यक्त करता है मित्रों। एट द सेम टाइम, उसी वक्त बिमलाज फीलिंग्स फॉर संदीप, बिमला के जो विचार होते हैं संदीप के प्रति, and his idealistic outlook represent a different sort of world, वो एक भिन्न तरीके से एक लघु संसार को अपने आप में देखती है, उसके अंदर उपस्थित होती है संसार की स्थिति कि मेरा भी कुछ परिवार है, मेरे भी कुछ लोग हैं। इस तरह की विचारधारा नए तरीके से संदीप को देखने पर बिमला के अंदर उत्पन्न होती है मित्रों, क्योंकि वो पूरी तरह से इस संसार से निराश हो चुकी थी, हताश हो चुकी थी, क्योंकि उसको किसी तरह से किसी का कोई संबल नहीं मिल पा रहा था। Similar to her leaving her first home, जब उसने अपने प्रथम गृह को त्यागा था, छोड़ा था मित्रों, छोड़ी थी, with its women's focused characteristics, तो उसमें एक स्त्री के चरित्र का फोकस दिखाई पड़ रहा था। Bimla, Bimla finds herself drawn further and further away from the home with Nikhil, और बिमला हमेशा के लिए जो है अपने घर से त्यागी हुई महसूस कर रही थी, यानी कि घर का और परिवार का त्याग उसके अंदर बार-बार दिखाया गया था इस सीन में मित्रों। अब हम देखेंगे इस पैराग्राफ में देखेंगे मित्रों, it is Sandeep, ये संदीप है, वो संदीप की बात की जा रही है, that pulls Bimla, जिसने बिमला को अपनी ओर आकर्षित किया मित्रों, even further beyond the conflicts of a home, एक घर के रूप में, यानी घर प्रदान करना, परिवार प्रदान करना, एक निष्ठा प्रदान करने की बात किया संदीप ने यहाँ पर। And into an even larger world, और उसके लिए एक महान विश्व की कल्पना को सार्थक किया उसने। इन दिस न्यू वर्ल्ड, इस नए संसार में, Bimla's expose to the issues concerning her country at a historical turning point, यानी कि एक ऐतिहासिक मोड़ को बिमला के जीवन में दिखाया गया है यहाँ पर कि उसको घर, परिवार, सारी चीज़ें पुनः उपलब्ध हो पाई मित्रों। हाउएवर, जबकि the draw of her life, उसके जीवन का जो पड़ाव था, उसके जो खिंचाव था, विद निखिल, निखिल के साथ में, remains even though she makes choices, जो कि उसका चुनाव था पहला निखिल, तो निखिल से उसको कोई जीवन में शांति नहीं प्रदान हुई थी, कोई भी सुख शांति उसको अनुभूत नहीं हो पाई निखिल के द्वारा, परंतु संदीप ने उसको जो चीज़ें दिखाया उसके जीवन का एक नया मोड़ था मित्रों। That take her away from its once again, जो कि एक बार पुनः उसको उस दृष्टिकोण की ओर ले जाने के लिए विवश किया कि जीवन में कुछ चीज़ें महत्वपूर्ण भी होती हैं, परिवार और घर और विश्व, ये चीज़ें उसके मस्तिष्क में आई मित्रों। बिमला फाइंड्स हरसेल्फ, बिमला ने स्वयं, बिमला स्वयं अपने आप को पाती है चूजिंग, एक चुनाव के रूप में, between the home and the world, यानी कि विश्व और घर, संसार और घर के एक ऐसे चुनाव के दौरा, दौर में अपने आप को पाती है बिमला कि उसे ही निर्णय लेना होता है कि उसे अब आगे क्या करना है मित्रों। इस उपन्यास में हमें यही चीज़ें बताई गई हैं कि जीवन में ठुकराया हुआ व्यक्ति यदि लास्ट में अपना लिया जाए तो उसका जीवन सार्थक हो जाता है और उसे अपने जीवन को धन्य मानना चाहिए और उसी मार्ग पर चलते रहना चाहिए मित्रों। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा जा रहा है how does Amulya die, यानी अमूल्या की मृत्यु के विषय में पूछा जा रहा है मित्रों, मित्रों कि अमूल्या की मृत्यु कैसे होती है, किस प्रकार से होती है, ये हमें बताना है। तो अमूल्या भी जो है इस नॉवेल की एक कैरेक्टर के रूप में है यहाँ मित्रों, तो देखेंगे। और मैं चाहूँगा कि यदि मित्रों आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य कर दें तथा अपने फ्रेंड्स के बीच में इस वीडियो को अवश्य शेयर कर दें, क्योंकि हर स्टूडेंट के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। और कमेंट के रूप में ज़रूर अपनी प्रतिक्रिया को हम तक प्रेषित किया करें, जिससे मैं आपको आपके अनुसार वीडियो को उपलब्ध करा पाऊँ मित्रों। अब हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा जा रहा है how does Amulya die, यानी अमूल्या की मृत्यु कैसे होती है, इसके विषय में आपसे पूछा जा रहा है। तो देखेंगे यहाँ पर, आल्दो यद्यप Amulya is not one of the main character, Amulya एक मुख्य चरित्र के रूप में नहीं है यहाँ पर, ही is significant. मित्रों यहाँ पर देखेंगे एक महत्व को के रूप में नॉनथलेस एक महत्व के रूप में वो नहीं अपने आप को दर्शाती है एक चरित्र के रूप में, फिर भी अमूल्या का वर्णन यहाँ पर किया जा रहा है। As indeed is the manner of his death, फिर भी उसके एक मृत्यु के वर्ताव को देखते हुए, तरीके को देखते देखते हुए यहाँ पर आवश्यकता पड़ती है उसके विषय में बताना मित्रों। तो यहाँ पर देखेंगे shot through the heart during anti Swadeshi riots. तो यहाँ पर देखेंगे मित्रों कि वो स्वयं जो है अपने आप को जो स्वदेश के लिए जो दंगा दंगा उत्पन्न हुआ था मित्रों, जो आंदोलन किया गया था स्वदेश यानी स्वदेश और विदेश, यानी क्या मतलब जो है कि अंग्रेज अंग्रेज अंग्रेजों से लड़ाई थी किसकी, इंडियन की। तो इंडिया के लोग जो चाहते थे कि हम स्वदेशी बने और इस दंगा फसाद में अपने आप को स्वदेशी कह करके आगे बढ़ावें। तो यहाँ पर देखेंगे the the heart during anti Swadeshi riots. Anti Swadeshi, anti का मतलब होता है विपरीत रूप से, अलग तरीके से, स्वदेशी रियॉट्स यानी स्वदेशी के प्रति जो दंगा के भाव उत्पन्न हुए थे, शॉट थ्रू द हार्ट, वो उसके हृदय को विशेष आघात पहुंचाए थे मित्रों। किसके हृदय को, के को, अमूल्या के हृदय को। The death of Amulya is deeply, यानी कि अमूल्या की जो मृत्यु है वो गहराई से एक प्रतीक के रूप में समक्ष आती है मित्रों, एक प्रतीक के रूप में यहाँ पर दिखाई जा रही है। He was young, वो एक यंग युवक था, एंड नेव समवन। यहाँ पर देखेंगे मित्रों वो एक यंग होते हुए एक व्यक्तित्व को अपने देश के प्रति उसका दृष्टिकोण दिखाई पड़ रहा है। Governed by his emotional attachment of to Sandeep, क्योंकि संदीप के प्रति उसका जो है आंतरिक संबंध था, यानी कि हृदय से उसका संबंध था मित्रों। India and the Swadeshi movement, Bharat और स्वदेशी आंदोलन का जब प्रारंभ हुआ था। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, he always allows his heart to overruled his head, वो हमेशा ही अपने हृदय को, हृदय से मस्तिष्क को ओवर रूल करने की पावर देती, देता है, यानी कि जो दिल में आता है वही वो सोचता है, वैसा ही वो करता है मित्रों। तो यहाँ पर always allows his heart to overrule his head, यानी अपने चिंतन के अनुसार अपने हृदय को अनुमति प्रदान करना और उसी के अनुसार कार्य को आगे बढ़ाना, यह गुण अमूल्या में दिखाई पड़ते हैं मित्रों। But the, but that heart, परंतु वो हृदय has been destroyed both literally, यहाँ पर देखेंगे मित्रों, परंतु वो हृदय जो है दोनों तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाता है, लिटरली यानी शाब्दिक रूप से एंड मेटाफोरिकली, शाब्दिक और जो है मेटाफोरिकली, मेटाफोरिकली का मतलब होता है लाक्षणिक रूप में, यानी शाब्दिक और लाक्षणिक दोनों तरीके से उसका जो सोच है, जो उसका हृदय है, वो विस्फोटित होता है मित्रों। Amulya's death is the death of innocence. Amulya की जो मृत्यु है वो एक निर्दोष की मृत्यु बताई गई है मित्रों। As a humble foil soldiers in the Swadeshi movement, कि स्वदेशी मूवमेंट में, स्वदेशी आंदोलन में एक तरीके से एक हम्बुल दुखी फाइल के रूप में, चरित्र के रूप में, उसका जो है एक पन्नी के रूप में जो है स्वदेशी परत के रूप में, उसका सिपाही के रूप में उसको उसकी मृत्यु दर्शाई गई है मित्रों। He was shamelessly manipulated, जो कि पूरी तरह से जो है चालाकी से भरी हुई, यानी कि मैनिपुलेटेड का मतलब होता है पूरी तरह से चालाकी, चाल से भरी हुई चीज़ों को, चीज़ों से उसकी हत्या होती है। बाय संदीप ही वाज और सेंटली यहाँ पर देखेंगे मित्रों, he was shamelessly manipulated by Sandeep. यहाँ पर देखेंगे उस आंदोलन में, स्वदेशी आंदोलन में ही वाज शेमलेसली मैनिपुलेटेड, वो पूरी तरह से जो है चालाकी से भरे हुए उस तथ्य के अनुसार जो है बाई संदीप, संदीप के द्वारा एंड बिमला और बिमला के द्वारा becoming little more than a pawn of their political games, वो अपने राजनीतिक खेल में पूरी तरीके से जो है एक बंधक के रूप में बन करके कार्य करता है मित्रों, कि जैसे राजनीतिक पैंतड़े में, राजनीति के खेल में वो अपने आप को एक गिरवी रखते हुए, यानी कि पावन का मतलब होता है गिरवी रखना, बंधक के रूप में आकर के, यानी कि इनके संदीप और बिमला के मतलब कड़ी में फंस करके वो अपने कार्य को आगे बढ़ाता है मित्रों। But Amulya never understood this, परंतु अमूल्या जो है इस बात को कभी नहीं समझता है कि संदीप का और बिमला का उसके प्रति राजनीतिक दृष्टिकोण क्या है, क्या वो उससे करवाना चाहते हैं, क्या सोचते हैं उसके विषय में। इसके विषय में Amulya never understood this, Amulya ने इसके बारे में कभी नहीं समझा। He was so native, क्योंकि वो देश के प्रति बहुत ही आभार प्रकट करता था। सो deeply, इतनी गहराई से, committed to what he believed was a noble cause, वो उन्हीं चीज़ों पर विश्वास करता था जो उसके लिए उचित होते थे, देश के लिए सही होते थे मित्रों। That he never seriously entertain the thought, इन विचारों पर वो कभी भी गंभीरतापूर्वक चिंतन नहीं करता है, उस पर किसी प्रकार से अपने आप को उससे अलग नहीं कर पाता है, उस गंभीरता में जुड़े रहने का प्रयास करता है। That this supposed comrades would ever try to exploit him, और वो कभी नहीं सोचता है कि उसका शोषण जो उसके करीबी लोग हैं वो भी कर सकते हैं। एक्सप्लॉइट का मतलब होता है मित्रों शोषण करना, कि जो उसके निकट संबंधी लोग हैं वो भी उसका शोषण कर सकते हैं, ऐसा उसके दिमाग में कभी विचार नहीं आया। यह बात किसके विषय में है? अमूल्या के विषय में है मित्रों। तो मैं चाहूँगा कि चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब अवश्य कर दें मित्रों, तथा अपने फ्रेंड्स के बीच में इस वीडियो को अवश्य शेयर करें। कमेंट के रूप में हम तक अपनी प्रतिक्रिया को अवश्य प्रेषित करें। तो मैं चाहूँगा कि इसका रिवीजन आप अवश्य करें और पूरी ही तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया हूँ क्वेश्चंस के आंसर को। अगले वीडियो में पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।